कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा बसंत हृदयारविंदे भवं भवानी सहितं नमामि। नमस्कार, सभी श्रद्धालु जनों का बहुत बहुत स्वागत है। भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसाने वाला श्रावण मास की शुरुआत हो चुकी है, तो भगवान शिव के चरणों में नमन करते हुए शुरू करते हैं साप्ताहिक राशिफल 6 जुलाई से 12 जुलाई। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मेष राशि के जातकों की बात करें तो ये सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। आप अपने कार्यस्थल पर अपने काम पर पूरा ध्यान देंगे, जिससे आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। सहयोगियों से आपको सहयोग मिलेगा और कोई नई बात ऐसी सामने आएगी जिससे आपको खुशी मिलेगी। आपके मन मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, लोग आपकी तारीफ करेंगे। व्यापारियों के लिए भी ये सप्ताह बहुत अच्छा रहने वाला है। व्यापार में खुशी समृद्धि में आएगी, नए नए अवसर मिलेंगे। फैमिली लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, लोग एक दूसरे पर ध्यान देंगे और लव लाइफ भी आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह ज़्यादा अनुकूल नहीं है, इसलिए अपना ध्यान रखें और बिला वजह के कामों में हस्तक्षेप ना करें। निवेश करने के लिए ये सप्ताह बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं है। फैमिली लाइफ अच्छी रहेगी, लेकिन व्यापारियों को थोड़ी दिक्कत हो सकती है और कार्यस्थल पर भी थोड़ी आपको परेशानियां इस सप्ताह मिल सकती हैं, इसलिए कार्य पर भी ध्यान दें और अपने व्यवहार पर भी ध्यान दें। साथ ही साथ सेहत का भी ध्यान रखें और अच्छा और संतुलित सात्विक भोजन ग्रहण करें। मिथुन राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। आय तो होगी लेकिन व्यय अधिक होगा, जिससे आप मानसिक रूप से परेशान होंगे।
आय होगी, लेकिन उतनी नहीं जितना कि आपने उम्मीद की थी। पारिवारिक जीवन में भी किसी बात को लेकर के तनाव बढ़ सकता है तो इसलिए सावधान रहने की ज़रूरत है। आपका मन पूजा पाठ में लगेगा और आप अपने आप को खुद में, खुद को एकांत में रखना पसंद करेंगे। लव लाइफ में भी आपको थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा। व्यापारियों के लिए ये सप्ताह ठीक रहेगा। काम के सिलसिले में जो है, अच्छे नतीजे मिलेंगे और जो लोग नौकरी पेशा हैं, उनकी नौकरी बदलने के योग भी बन रहे हैं। ट्रांसफ़र हो सकता है किसी अच्छी जगह पर, लेकिन सावधानी रखना ज़रूरी है मिथुन राशि के जातकों के लिए। कर्क राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह बहुत अच्छा रहेगा। विद्यार्थी हों, चाहे व्यवसायी हों, व्यापारी हों या नौकरी पेशा, सभी के लिए ये सप्ताह बहुत अच्छा रहेगा। पढ़ाई में भी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। पारिवारिक जीवन बहुत ही अच्छा रहेगा, दाम्पत्य जीवन बहुत ही अच्छा रहेगा। आपके जीवन साथी की आय में बढ़ोतरी हो सकती है। आपकी खुद की सेहत थोड़ी सी परेशानी आ सकती है आपको, इसलिए सेहत पर विशेष ध्यान दें। कार्य स्थल पर आपको अच्छे नतीजे मिलेंगे। आप काम को अपने एंजॉय करेंगे, मेहनत करेंगे और परिश्रम के साथ ही साथ आपको उसका बहुत अच्छा परिणाम भी मिलेगा। सिंह राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह बहुत अच्छा रहने वाला है। व्यापार में आपको नए नए अवसर मिलेंगे, व्यापार में लाभ होगा और कोई बहुत बड़ा लाभ आपको मिल सकता है। फैमिली लाइफ आपकी बहुत अच्छी रहेगी और लव लाइफ के लिए भी ये सप्ताह बहुत अच्छा रहेगा। परिवार का माहौल सामान्य रहेगा, लेकिन छोटे भाई को किसी तरह की कोई दिक्कत आ सकती है। स्वास्थ्य आपका बिल्कुल सही रहेगा। कार्यस्थल पर आपको अपने प्रयासों में सफलता मिलेगी और काम के नतीजे में जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत ही आपके लिए सकारात्मक रहेंगे। आपको अपने कुलीग्स का, अपने सहयोगियों का भी पूरा साथ मिलेगा। अब आइए बात कर लेते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपकी आय बढ़ेगी, लाभ के नए नए अवसर मिलेंगे, धन लाभ होगा, खर्चों में कमी आएगी और काम के सिलसिले में बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे जिससे आपको धन लाभ होगा। व्यापारियों के लिए ये सप्ताह बहुत अच्छा रहने वाला है। व्यापार के नए नए अवसर मिलेंगे, व्यापार में लाभ होगा, धन लाभ होगा और अगर कोई ऐसा धन है जो कि डूबा हुआ है तो वो भी आपको वापस मिल सकता है। आपके कुछ नए मित्र मिल सकते हैं और कुछ पुराने खास दोस्तों से आपकी बातचीत होगी, जिससे कि आपको बहुत आनंद मिलेगा। लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी और पारिवारिक जीवन भी बहुत अच्छा मिले रहेगा, अच्छा रिजल्ट्स रहेगा और कोई ऐसी नई बात होगी जो कि परिवार के भले के लिए होगी और सभी को इसका जो है पूरे परिवार को, पूरे परिवार को इसका लाभ मिलेगा। तो अब आइए बात कर लेते हैं तुला राशि की। तुला राशि के जातकों को धन लाभ के नए नए अवसर मिलेंगे। आपकी आय में बढ़ोतरी होगी, जिससे आप बहुत खुश रहेंगे और बहुत अच्छा महसूस करेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी ये सप्ताह बहुत अच्छा रहने वाला है। नौकरी में आपको अच्छे कार्य के लिए प्रोत्साहन मिलेगा और व्यापारी वर्ग के लिए भी ये सप्ताह बहुत अच्छा है। लेकिन पार्टनरशिप में अगर आप कोई व्यवसाय कर रहे हैं तो थोड़ा आपको सतर्क रहना पड़ेगा। बिजनेस पार्टनर से झगड़ा करने से बचना होगा, किसी तरह का वाद विवाद ना हो, इस बात इसलिए जो है बहुत ही आपको शांतिपूर्ण ढंग से कार्य करना है। दाम्पत्य जीवन में भी कुछ तनाव हो सकता है, कुछ वाद विवाद हो सकता है, इसलिए थोड़ा सतर्क रहें। लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी और स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी ये सप्ताह बहुत अच्छा रहने वाला है। तुला वृश्चिक राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। थोड़े अप डाउन्स होंगे। स्वास्थ्य के प्रति आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा। सेहत कमज़ोर रहेगी और बदलते हुए मौसम का असर आप पर होगा। बीमारी बीमार पड़ सकते हैं, इसलिए थोड़ा ध्यान रखें। काम के सिलसिले में आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। भविष्य की किसी यात्रा की योजना बनाएँगे और किसी अच्छे पर्यटन स्थल पर जाने का भी प्रयास करेंगे और अवसर भी मिलेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी ये सप्ताह बहुत अच्छा रहने वाला है और उनको अपने मेहनत का फल भी मिलेगा। ये सप्ताह धनु राशि के जातकों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। कार्यस्थल पर आपके कार्य की तारीफ होगी और आपको उसका लाभ मिलेगा। आपके कार्यस्थल पर जो आपके सहयोगी हैं उनका पूरा सम्मान मिलेगा और बॉस उनका सहयोग मिलेगा और बॉस की तरफ से आपकी तारीफ होगी, आपकी प्रशंसा होगी।
परिवार के साथ आप बहुत अच्छा और मधुर संबंध रहेगा और काम के सिलसिले में व्यापारियों को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। सेहत आपकी बहुत अच्छी रहेगी, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ भी बहुत आपकी अच्छी रहेगी और विद्यार्थियों के लिए भी ये सप्ताह जो है बहुत अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी से आपके रिश्ते बहुत ही मधुर रहने वाले हैं। मकर राशि के जातकों के लिए भी ये सप्ताह बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन खर्चों में वृद्धि होगी, इसलिए थोड़ी मानसिक तनाव हो सकता है। घरेलू खर्चों में वृद्धि होगी, लेकिन इससे परिवार का माहौल जो है वो खुशनुमा रहेगा। आप अपने परिवार के साथ वक्त बिताएँगे और परिवार के साथ रह करके आपको खुशी मिलेगी। आय सामान्य रहेगी। व्यापारी वर्ग के लिए भी ये सप्ताह सामान्य ही रहेगा। किसी यात्रा पर विचार जाने का विचार करेंगे, लेकिन ध्यान रखें कि अभी यात्रा पर जाने का समय अनुकूल नहीं है, इसलिए यात्रा को कुछ समय के लिए टाल दें। निवेश के लिए भी ये समय उपयुक्त नहीं है। काम के सिलसिले में आपको और अधिक प्रयास करने पर जोर देना चाहिए। दाम्पत्य जीवन खुशनुमा रहेगा और लव लाइफ के लिए भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको इस सप्ताह में मिलने वाले हैं। अब आइए बात कर लेते हैं कुंभ राशि के जातकों की। कुंभ राशि के जातकों को इस सप्ताह थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा, क्योंकि आय तो ठीक होगी, लेकिन अचानक से कुछ ऐसे खर्चे आ जाएँगे जिससे आपको परेशानी होगी, खर्च बढ़ जाएँगे, इसलिए थोड़ा सा सावधानी बरतनी पड़ेगी। नौकरी पेशा लोगों को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और उसका रिज़ल्ट कम मिलेगा। परिवार के लोग आपके काम में आपका हाथ बटाएँगे और आपकी मदद भी करेंगे और उससे आपको लाभ मिलेगा। व्यापारी वर्ग के लिए ये सप्ताह ठीक रहेगा, लेकिन थोड़ा जो है पार्टनरशिप में अगर कोई काम कर रहे हैं आप तो उसमें आपको सावधान रहना पड़ेगा। विद्यार्थियों के लिए ये सप्ताह अच्छा है। अब आइए बात कर लेते हैं मीन राशि के जातकों की। मीन राशि के जातकों के लिए भी ये सप्ताह बहुत अच्छा रहने वाला है। अनायास धन लाभ होगा, काम के सिलसिले में अच्छे नतीजे आपको मिलेंगे। व्यापारी वर्ग को भी इस सप्ताह जो मीन राशि के हैं उनको बहुत अच्छा खासा लाभ होने वाला है। लेकिन अगर यात्रा करने का मन बना रहे हैं और ऐसी संभावना भी बन रही है तो भी यात्रा टाल दीजिएगा, यात्रा मत करिएगा, क्योंकि इसमें आपको दिक्कत हो सकती है।
दाम्पत्य जीवन बहुत ही अच्छा रहेगा और लव, लेकिन लव लाइफ वालों को थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा, थोड़ा तनाव मिल सकता है। नौकरी पेशा लोगों के लिए ये सप्ताह बहुत अच्छा रहेगा। कार्यस्थल पर आपके कार्य, काम की तारीफ होगी और आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो ये था साप्ताहिकराशिफल। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्कार।